Hello my amazing Gen Zs and my lovely students. Welcome to Science and Fun. I hope that you all are doing fine because आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ the most awaited video I guess, because बहुत से बच्चों के ना कंटिन्यूअस मैसेजेस थे कि मैम हमारे पास फिजिक्स की Strategy है, हमें पता है कि हमें सोशल साइंस कैसे पढ़ना है, हमें बायो कैसे पढ़ना है, लेकिन अब अगर हम लोग लास्ट मोमेंट पर english पढ़ने जा रहे हैं तो ऐसा लग रहा है कि जीरो Strategy है हमारे पास। It is like no Strategy, कुछ है ही नहीं, कैसे पढ़े क्या करे, ठीक है। तो ये वीडियो मैं आज लेकर आई हूं जहां पर हम लोग ट्रैवल करेंगे जीरो Strategy से कंप्लीट Strategy की तरफ, ठीक है। तो english में अभी तक I am sure बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने सबसे ज्यादा इग्नोर अगर किसी सब्जेक्ट को किया तो वो english ही है, है ना। मानते हो इस बात को? I am sure, मुझे अच्छे से पता है, चाहे आप लोग कितना ही डिनाई कर लो इस बात से। तो english में एज सच कोई Strategy आपकी अभी तक नहीं बनी होगी, जिनकी बनी है बहुत अच्छी बात है, वो बच्चे फिर ऐसे हैं कि यार जो थ्रू आउट अच्छे से पढ़ रहे हैं। लेकिन आज की जो ये वीडियो है ना, ये क्विक फिक्स का काम करेगी, बिल्कुल ऐसे कि भाई जिन बच्चों ने कुछ अभी तक, जिन्हें पता ही नहीं है कि चल क्या रहा है सिलेबस में, और ये सभी के लिए है, not specifically for the students who are you know appearing for board exams, but ये 9th 11th सबके लिए ये वीडियो काम करेगा, because मैं यहाँ पर बहुत इन डेप्थ बात करने वाली हूँ वाली हूँ हर एक पर्टिकुलर पोर्शन पर कि भाई english में जितने भी हमारे सेक्शंस होते हैं कैसे हमें उन्हें किस अप्रोच से पढ़ना है। और मान के चलती हूँ कि आप लोग अगर दिसंबर से पढ़ाई शुरू कर रहे हो प्रॉपर अपनी, तो विद इन टू मंथ्स कैसे आपके सारे टॉपिक्स कवर हो जाएंगे, चाहे वो रीडिंग सेक्शन के हो, राइटिंग के हो, ग्रामर हो या लिटरेचर हो, ठीक है। तो आ, इस Strategy की वीडियो को आपको पूरा देखना है एंड तक, तभी ये फ्रूटफुल होगी। ये नहीं कि अभी आप आ, लगाकर चले गए हो और आपको कुछ आइडिया नहीं हो, सीधा लास्ट में देख रहे हो कि क्या मैम ने कंक्लूड किया है। सो don't do that. आपको हर एक पॉइंट पर अच्छे से सुनना है, समझना है। तो फटाफट से वीडियो को शेयर करो, लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। और सबसे पहले मैं आपके सामने प्रेजेंट करती हूँ अपना एक गोल्डन रूल, ठीक है। देखो, सबसे पहली Strategy, चाहे वो english हो चाहे कोई और सब्जेक्ट हो, वो क्या है कि इस मोमेंट पे आके आपको पैनिक नहीं करना है, ठीक है। ये वाली जो Strategy है ना यार, इसे तुम स्टार मार्क कर लो, ये सबसे इंपॉर्टेंट Strategy है। क्यों? क्योंकि अगर पैनिक करोगे ना तो आगे मैं जो भी स्टेप्स बताऊंगी वो आप फॉलो नहीं कर पाओगे। और मुझे ऐसा लगता है कि हर सब्जेक्ट का चाहे कोई भी टीचर हो, वो आपको यही गाइड करेगा कि आपको जो भी स्टेप्स फॉलो करने हैं वो ये पैनिक नाम की बीमारी को दूर भगा के करने हैं, ठीक है। तो सबसे पहले कमेंट्स में मुझे प्रॉमिस करो कि आप लोग कुछ भी Strategy हो, आप चाहे मेरी Strategy फॉलो करो या किसी भी Strategy फॉलो करो, पैनिक आपको नहीं करना है, प्रॉमिस करो जल्दी से। उसके बाद आगे की स्ट्रैटेजीज आपके लिए तभी फुलफिल हो पाएंगी, तभी वो आपके लिए फ्रूटफुल होंगी।
ठीक है। और यहाँ पर जितनी भी चीजें मैंने आपको जो भी मैं बताऊंगी ना अभी, वो एज अ स्टूडेंट मैंने सोच के बताई हैं, बताऊंगी इनफैक्ट एज अ टीचर मैं नहीं बताऊंगी, बिकॉज मुझे पता है कि कुछ चीजें ऐसी होती है जो हम लोग बता तो देते हैं बट एज स्टूडेंट्स वो कभी कभार फीजिबल नहीं होती है, प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं हो पाती है। लगता है कि यार टीचर्स बोल रहे हैं बारह बारह घंटे पढ़ो, ऐसे पढ़ो, बहुत बच्चे जो कर लेते हैं पर बहुत से बच्चे ऐसे हैं जो नहीं कर पाते हैं। बहुत सारे रिस्ट्रिक्शंस होते हैं, बाउंडेशंस होते हैं, हर चीज का ध्यान में रखते हुए ये english को लेकर जो Strategy मैं अभी बताऊंगी डेफिनेटली आपके काम आएगी अगर आप इसको जेनरसली फॉलो करते हो। तो अगर अब मैं बात करूं कि भाई english एज अ सब्जेक्ट, तो I am sure यहां पर मैं स्पेसिफिकली 9th 10th या 11th या 12th ऐसे करके नहीं टारगेट कर रही हूं, मैं इन जनरल बात करूं तो रीडिंग, राइटिंग, ग्रामर, लिटरेचर, ये चारों सेक्शंस हमारे होते ही हैं। हाँ, 12th में हमारे पास स्पेसिफिकली ग्रामर कुछ नहीं होता है, बट आपको पता है यार english है तो ग्रामर कैसे नहीं होगा, राइट। तो अब देखो रीडिंग, राइटिंग, ग्रामर, लिटरेचर, इसमें सबसे इजी बच्चों को जो लगता है वो लगता है कि मैम लिटरेचर तो हो जाएगी। क्यों ऐसा लगता है? बिकॉज ये इकलौता ना सीन पोर्शन होता है, सीन पार्ट होता है आपके पेपर का। ये इसके आपको टॉपिक्स पता है, चैप्टर्स पता है, आपको कैरेक्टर सब कुछ पता होता है, इसीलिए ये इजी लगता है। लेकिन जो बच्चा सिर्फ और सिर्फ लिटरेचर टारगेट करके जा रहा है ना, लिटरेचर टारगेट करके अगर जा रहे हो तो यार वो तो सिर्फ वो बच्चा है जो ये सोच के जा रहा है कि किसी तरह पास हो जाओ। और आपको पता है english आपकी परसेंटेज बना भी सकता है, बिगाड़ भी सकता है, तो सिर्फ लिटरेचर को टारगेट मत करो। इजी है I know, लेकिन आपके लिए बाकी और इंपॉर्टेंस रखते हैं बाकी आपके तीनों sections, reading, writing, grammar. Grammar को आप सीन में भी काउंट कर सकते हो, अनसीन में भी काउंट कर सकते हो। रीजन उसका ये है कि आपको इसके टॉपिक्स एग्जैक्टली पता होते हैं कि भाई वर्ब्स आने हैं, टेंसेस आने हैं, रिपोर्टेड स्पीच आनी है, पैसिव वॉइसेस आने हैं, व्हाट एवर इट इज, ठीक है, not passive voices, passive voice, yes. अब यहां पर सबसे ज्यादा प्रॉब्लम बच्चों को जिस पार्ट में आती है वो है आपका रीडिंग, और वो हो गया दूसरा राइटिंग सेक्शन, ठीक है, बिकॉज ये मार्क्स वाइज भी अच्छा खासा वेटेज रखते हैं, आप लोगों को पता है रिस्पेक्टिव क्लासेस 9th 10th 11th 12th जो भी है, ठीक है, आपको पता है कि ये इंपॉर्टेंट वेटेज रखता है मार्क्स के बेसिस पर भी, प्लस इसमें स्कोर करना उतना ही डिफिकल्ट हो जाता है बिकॉज रीडिंग में अक्सर हमारे पास चीजें गलत हो जाती है, आंसर्स गलत हो जाते हैं, और ऐसा नहीं है कि पहले छोटी क्लासेस की तरह जैसा क्वेश्चन पूछा है एज इट इज वही वर्डिंग्स हमें अपने पैसेज में मिल जाएंगी, तो ये भी नहीं होता है। दूसरा, राइटिंग में हम लोगों को उस मोमेंट पर आइडियाज नहीं आते, वोकैबुलरी नहीं आती है, तो कैसे टैकल करें। तो इसके लिए ना मैं आपको कुछ एक टास्क दूंगी, बस वो आपको अगर, अगर आप कर लेते हो अपने, अगर मैं मान के चलो दिसंबर से आप पढ़ना शुरू कर रहे हो तो उतने ड्यूरेशन में दिसंबर और जनवरी में भी अगर आप कर लेते हो तो वो एक क्विक फिक्स है। मतलब जीरो Strategy जिसकी है ना उसके लिए तो ये इससे बड़ा वरदान कुछ हो ही नहीं सकता, ठीक है, ओके। तो देखो क्या करना है हमें, रीडिंग सेक्शन और राइटिंग सेक्शन में आप ये टारगेट बना के चल लो कि भाई हमें 3 क्वेश्चंस करने हैं। अब आप सोचोगे 3 क्वेश्चंस मैम एक दिन में कैसे हो जाएगा, हमें तो और भी चैप्टर्स पढ़ने हैं और भी सब्जेक्ट पढ़ने हैं। नहीं नहीं नहीं, एक दिन में नहीं करना है। 3 क्वेश्चंस हमें करने हैं एक हफ्ते में।
चलेगा ना एक हफ्ता तो, बहुत ज्यादा नहीं मैं बोल रही हूँ, तीन क्वेश्चंस ईच। लेकिन ऐसा नहीं कि आप पता चला भाई अपने हिसाब से डिवाइड कर रहे हो। रीडिंग के तीन, राइटिंग के तीन क्वेश्चंस आपको करने हैं। कहने का मतलब यह है कि आप तीन पैसेजेस रीडिंग के कर लो, तीन क्वेश्चंस आप राइटिंग के कर लो हफ्ते में, ठीक है। सात दिन है आपके पास, उसमें से मैं कह रही हूँ अगर आप अपने हिसाब से आप डिवाइड कर सकते हो, ये मैं आपको छूट दे रही हूँ, यहाँ पर फ्रीडम है, लिबर्टी है कि आप अपने हिसाब से वो टाइप डिसाइड कर सकते हो। तीन क्वेश्चंस ईच का मतलब हो गया आपको टोटल सिक्स क्वेश्चंस करने हैं, राइट। सिक्स क्वेश्चंस आपको करने हैं और उसमें अब आपके ऊपर है आप कैसे डिवाइड करो। आप चाहो तो भाई कुछ ऐसे कर सकते हो, मंडे को आपने रीडिंग कर लिया, ट्यूसडे को आपने राइटिंग सेक्शन का एक क्वेश्चन कर लिया, वेंसडे को आपने फिर से रीडिंग सेक्शन कर लिया, राइट। तो ये Strategy आपकी है, आप जैसे आपको फिजिबल लगता है आप वैसे कर सकते हो, या आप चाहो तो मंडे ट्यूसडे वेंसडे आपने रीडिंग कर लिया, बाकी के बचे तीन दिन आपने राइटिंग सेक्शन कवर कर लिया, ठीक है। तो सोचो अगर एग्जाम तक अगर आप पर वीक तीन तीन क्वेश्चंस के हिसाब से कर रहे हो तो यार कितना अमेजिंग हो जाएगा, कितनी वोकैबुलरी आप डेवलप कर लोगे। और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताती हूँ, राइटिंग सेक्शन में जो आप लोग हमेशा इस बात को लेकर रैंट करते रहते हो कि मैम आइडियाज ही नहीं आते, वर्ड्स ही नहीं आते लास्ट मोमेंट पर, तो क्या करें उसके लिए। तो देखो बेस्ट पार्ट उसका यहाँ पर है कैसे ये दोनों बहुत कनेक्टेड हो गए। अगर आप लोग रीडिंग पार्ट का, रीडिंग वाले पोर्शन का तीन पैराग्राफ सॉल्व कर रहे हो हफ्ते में, तो सोचो आप कितनी नई चीजें पढ़ रहे हो। हाँ, डेडिकेटेडली अगर आप सोचो कि मैं हर दिन एक एक पैराग्राफ पढ़ूँगा अपनी राइटिंग सेक्शन को और इनहेंस करने के लिए, तो भाई मुझे ऐसा लगता है यार वो तीन से चार दिन तक बच्चा करता है जोश में, उसके बाद वो छोड़ देता है, ठीक है। तो अब देखो ये इंटरकनेक्टेड है, अगर आप रीडिंग के क्वेश्चंस कर रहे हो तीन, तो वहाँ से आपको नए नए आइडियाज मिल रहे हैं, नई नई वोकैबुलरी मिल रही है, जिसकी मदद से आपका राइटिंग सेक्शन भी कवर हो रहा है। तो बहुत ही मजे में कुछ ही क्वेश्चन से आपका पूरा अटेम्प्ट हो जाएगा ये सेक्शन ए रीडिंग। और चाहो तो इसको सेक्शन बी में रखो, सेक्शन सी में रखो, जिसमें भी बोलना चाहो, जैसे भी आपके क्लासेस में ये आता है, राइट। तो ये दोनों पोर्शन आपके कवर हो जाएँगे, ठीक है, डन है यहाँ पर। इसके बाद हम बात करते हैं हमारे लिटरेचर पोर्शन की। बहुत से बच्चों को तो ये इजी लगता है, लेकिन उन बच्चों को कि भाई इजी सिर्फ उसी बच्चे को लगेगा जिसने throughout line by line paid batches में अटेंड किया हो या वन शॉट्स प्रॉपर देखे हो, ठीक है। तो अब ये मैं उन बच्चों को एक क्विक फिक्स दे रही हूँ जिसने अभी तक कुछ भी, जिसके पास टाइम नहीं है लाइन बाय लाइन पढ़ने का, वो क्या करेगा। देखो बेस्ट पार्ट इज, आप लोग शुरू हो जाओ भाई समरी पढ़ना, समरी से शुरू करो हर एक चैप्टर की। 27 चैप्टर्स हैं, या किसी की क्लास में अगर भाई मैं बात करूँ अगर स्पेसिफिकली टेंथ की, तो 27 चैप्टर्स हमारे पास हैं, राइट, ठीक है, प्लस वन माइनस वन आप लोग कर सकते हो। उसके बाद बाकी अगर क्लासेस है तो ऑन एन एवरेज 15 से 20 चैप्टर्स हैं, मैं बिल्कुल मिनिमम स्केल पर अगर आपको बताऊँ तो आप लोग अगर शुरू कर लेते हो एक दिन में एक समरी, तो यार कितना मुश्किल काम है। मुझे तो लगता है 15-20 दिन में सब कंप्लीट हो जाएगा लिटरेचर।
बहुत ज्यादा भी नहीं देना है, समरी पढ़ने में कितना टाइम लगता है, चलते फिरते आप पढ़ सकते हो समरीज। तो मान लो अभी आप फिजिक्स करके उठे हो, केमिस्ट्री पढ़ के उठे हो, थोड़ा सा रिलैक्स होना चाहते हो तो आ, कोई गाना या कुछ देखने से तो अच्छा है कि आप एक स्टोरी की समरी पढ़ लो जल्दी से, फन वे में, है ना, या अपने पेरेंट्स को वो स्टोरी सुना ही दो। बेस्ट है, टीचिंग से बेस्ट लर्निंग तो कुछ हो ही नहीं सकता। छोटे भाई बहनों को कहानी सुना दो, ठीक है, और उसमें ट्राई करो कि आप कैरेक्टर्स पर थोड़ा ज्यादा फोकस करो और पर्टिकुलर इंसिडेंट्स को डिस्क्राइब करो। ये इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि हमारे पास समरी की मदद से अगर आप सिर्फ समरी पढ़कर जाओगे तो आपको अगर कोई कैरेक्टर एनालिसिस आ गया तो आप कैसे करोगे, या किसी पर्टिकुलर इंसिडेंट्स पे आपके पॉइंट्स मांग लिए गए तो वो आप कैसे जस्टिफाई करोगे, ठीक है। तो उसके लिए आपको कैरेक्टर्स पढ़ने हैं, उनके बारे में आप कुछ मेन मेन वर्ड्स पढ़ के चलो। अगर हर कैरेक्टर के आपने दस वर्ड्स भी ढूंढ निकाले, होते नहीं है वैसे इतने ज्यादा, बट हाँ अगर पांच वर्ड्स चैप्टर में गिवन है तो आपने वो पांच वर्ड्स अगर निकाल लिए, ठीक है, जैसे ऑजिबल को लेकर हमारे पास थे कि भैया he was sloppy man, right, तो आपने ये फ्रेज पढ़ लिया है, रट लिया है, आपको पता है, तो अब जब उसका कैरेक्टर एनालिसिस आएगा तो आप इससे रिलेटेड थोड़ा एक आध लाइन अपनी एक्सटेंड कर सकते हो, एक्सपैंड कर सकते हो। इसी तरह से हर कैरेक्टर के बारे में आपको अपने एटलीस्ट कैरेक्टर एनालिसिस कर रहे हो तो टेन वर्ड्स आप बना लो कि भैया ये कीवर्ड्स हैं मेरे, ये मुझे लिखने हैं, ये तो मुझे लिखना ही लिखना है, इसी के अराउंड मुझे अपना सेंटेंस फ्रेम करना है। इंसिडेंट्स आपको पता है इंपॉर्टेंट, हर चैप्टर में जो जो इंपॉर्टेंट इंसिडेंट्स हैं जिनके अराउंड पूरी स्टोरी घूमी है, कोई टर्निंग पॉइंट आ जाता है, वो आप नोट कर लो, ठीक है। अच्छा, अब मान लो समरी किसी को नहीं पढ़नी है, समरी भी नहीं पढ़नी जी, लो भाई हमें तो बिल्कुल करना ही नहीं है कुछ, उन बच्चों के लिए क्या है, आप सीधा कूदो भाई क्वेश्चन आंसर्स पे, सीधा चले जाओ, जंप डायरेक्टली। क्वेश्चन आंसर्स में भी कौन से सबसे पहले पढ़ने हैं, लॉन्ग आंसर्स। लॉन्ग आंसर्स पहले अटेम्प्ट करो, उसके बाद आप अपने शॉर्ट आंसर्स की तरफ जाओ। मैं लॉन्ग आंसर्स पर क्यों फोकस कर रही हूं, बिकॉज अगर आप लोग अपने लॉन्ग आंसर्स में भी अगर यार मान के चल लेती हूँ फाइव या टेन, बड़ा चैप्टर है तो कोई दस दस भी बहुत मुश्किल से आपको मिलेंगे, पांच से सात अगर लॉन्ग आंसर्स हैं और वो भी वो भी अगर वैरायटी में है, ठीक है, वो भी अगर वैरायटी में है, मुझे ऐसा लगता है मैंने स्पेसिफिकली इस पे बात की है, यस देखो हर चैप्टर से अगर आप पांच से दस लॉन्ग आंसर्स कर लेते हो और वो भी वैरायटी के हैं तो आपका चैप्टर प्रिपेयर हो गया है। क्यों इंपॉर्टेंट है ये ये उन बच्चों के लिए भाई जिन्हें समरी भी नहीं पढ़नी, कैरेक्टर भी नहीं पढ़ना, इंसिडेंट्स भी नहीं पढ़ने, सीधा क्वेश्चन आंसर्स पर जंप करो और वहां से आपको हेल्प क्या मिलेगी, आपकी वोकैबुलरी इनहेंस हो जाएगी। क्योंकि हमारे पास जो लॉन्ग आंसर्स की वैरायटी होती है, हो सकता है कोई क्वेश्चन आपको किसी कैरेक्टर के बारे में जजमेंट पर बात करे, हो सकता है कोई किसी पर्टिकुलर इंसिडेंट पर आपका जस्टिफिकेशन मांगे, आपसे कोई कमेंट या एक्सप्लेन या जो भी है, ठीक है। तो आप अगर वैरायटी सर्च कर लेते हो कि भाई हाँ ये पर्टिकुलर क्वेश्चन है ये इसका, तो आप वो आंसर्स भी अगर पढ़ लोगे और वहां से कुछ एक आध अपने लिए कीवर्ड्स निकाल लिए, एक आध से मेरा मतलब है समवेयर अराउंड टेन टू फिफ्टीन कीवर्ड्स, आप अगर निकाल लेते हो तो बहुत आराम से आपकी लिटरेचर प्रिपेयर हो जाएगी, कुछ भी नहीं करना है। हर दिन का एक चैप्टर की आप समरी तो कर ही सकते हो, चलते फिरते हो जाती है समरी तो। या समरी नहीं करनी है तो भाई आप पांच लॉन्ग आंसर्स पढ़ लो, दो दिन ले लो, दो दिन आप ले लो एक चैप्टर पर, तो भी आपके चैप्टर्स कवर हो जाएंगे। ठीक है, इसमें कुछ भी ऐसा टेंशन या घबराने वाली बात है ही नहीं। अब मैं आती हूं ग्रामर पर, घबराते हो जिससे सबसे ज्यादा, ठीक है, इतना तो इसका वेटेज भी नहीं होता है। स्पेसिफिकली मैं ग्रामर वाले पोर्शन की बात कर रही हूँ। ठीक है, आपको पता है अच्छे से कि भाई ग्रामर के क्वेश्चंस के लिए यार एक ही मंत्र है, you have to practice, practice and practice, बस कोई और तरीका है ही नहीं। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको फटाफट से पहले अपने सारे कॉन्सेप्ट्स की क्लैरिटी आपको करनी है। अभी टाइम है, आप कर सकते हो ग्रामर के कॉन्सेप्ट्स क्लियर, क्योंकि कुछ टॉपिक्स है स्पेसिफिकली जो आपके एग्जाम में आने वाले हैं, आप उनके वन शॉट देखो, एक आध जो टॉपिक्स रह गए हैं उसके वन शॉट जल्दी ही मैं आपको दे दूंगी और वहां से आपका ग्रामर हो जाएगा तैयार। लेकिन सिर्फ थ्योरी पढ़ के नहीं चलेगा, ग्रामर में आपको मैथ्स के जैसे क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। ठीक है, तो ढेर सारे पीवाईक्यूज आप सॉल्व करो, हर दिन का दस ग्रामर क्वेश्चंस आप कर लो, और रोज के एक एक क्वेश्चन तो यार देखो हमारे चैनल के कम्युनिटी पोस्ट पे भी डलते हैं, और मैं इस बात का खास ध्यान रखती हूँ कि एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चन ही मैं डालूं, जिससे आपको देखो आप कुछ भी अपने फोन में कर रहे हो तो एक फटाफट से क्वेश्चन आ जाता है, आप उसे अटेम्प्ट करते हो तो उससे वहां से आपको क्वेश्चन प्रिपेयर हो जाता है, आपको पता है ये क्वेश्चन आ सकता है एग्जाम में। ठीक है, तो रोज का एक क्वेश्चन तो आपका ग्रामर का प्रिपेयर हो ही रहा है, लेकिन अपने एंड से मैं आपको सजेस्ट करूंगी आप पीवाईक्यूज उठाओ और वो कुछ हर दिन का अगर आप दस क्वेश्चन ग्रामर का प्रिपेयर करते हो, या ज्यादा लग रहा है तो यार पांच क्वेश्चन ही अगर आप ग्रामर के चलते फिरते कर लेते हो तो आपकी ग्रामर डन है, कोई नहीं रोक सकता आपको ग्रामर में फुल मार्क्स लाने से। ठीक है, ओके, सो ये थी मेरी Strategy आपके लिए कि कैसे आपको english प्रिपेयर करना है, और मुझे ऐसा लगता है कि कुछ भी ऐसा टाइम कंज्यूमिंग इसमें नहीं था। अब थोड़ा बहुत टाइम आपको देना है, अगर आप लोग बहुत ज्यादा नेग्लेक्ट करोगे english को एज अ सब्जेक्ट तो यार वो बाकी ओवरऑल परसेंटेज में आपको बहुत ज्यादा हैम्पर कर सकता है। तो इसीलिए स्मार्ट और एकदम टू द पॉइंट Strategy मैंने आपको बताई है। आई एम श्योर कि आप लोग इसे बहुत जेनरसली फॉलो करोगे and I will come up with another video जो आपकी रिक्वायरमेंट होगी, मुझे लगेगा कि हाँ भाई इस मोमेंट पर बच्चा यहाँ पर परेशान हो रहा है तो डेफिनेटली वो वीडियो आएगी। और, uh, आई होप कि आप लोग अपनी प्रिपरेशंस बहुत अच्छे से करेंगे एंड बेस्ट ऑफ लक आपकी सभी स्ट्रैटेजीज के लिए, प्लानिंग्स के लिए। एंड अब थोड़ा सा आपको, uh, स्ट्रिक्ट होना पड़ेगा अपने पर्टिकुलर टाइम को लेकर। So I will see you in the next video, till then bye bye everyone.